हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। यह खबर उन लोगों के मुंह पर एक ज़बरदस्त तमाचा साबित होगी जो मोदी सरकार द्वारा पबजी सहित 224 चाइनीज़ ऐप को बंद करने पर आलोचना कर रहे थे। उनके तर्क के हिसाब से पबजी सहित जो बाकी चाइनीज़ ऐप्स हैं, भारत में बहुत कम कमाई करती थी। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि टिकटॉक और पबजी जैसे ऐप को बंद करने से भारत में रोजगार खत्म हो जाएंगे। इसके साथ ही साथ ना जाने क्या-क्या तर्क दिए गए। खासकर उन्होंने कहा कि इन ऐप्स को बंद करने से चाइना को कोई नुकसान नहीं होने वाला। लेकिन आज की वीडियो को देख करके उन लोगों को समझ में आ जाएगा कि भारत की विश्व में क्या हैसियत है और भारत किस तरह से चाइना को घुटने पर ला सकता है। लेकिन उसके लिए सबसे पहले हम सभी भारतीयों को एक होना पड़ेगा। हैरानी सिर्फ इतनी होती है कि क्या इन लोगों को चाइना भारत बॉर्डर पर शहीद हुए लोगों के परिवारों की कोई चिंता नहीं होती? मोदी सरकार ने तो यह नहीं कहा कि सभी चाइनीज सामानों को बहिष्कार करना है और जज्बातों में बैठ करके अपना नुकसान करो, लेकिन चाइनीज सामानों को खरीदने से पहले कम से कम यह तो लोग इतना कर ही सकते हैं कि भारतीय विकल्प ढूंढने की कोशिश करें और या फिर कम से कम चाइनीज सामानों का कम से कम इस्तेमाल करें। यह लोग वही हैं जो आए दिन टीवी चैनलों पर बैठ करके भारतीय अर्थव्यवस्था का रोना रोते हैं। जब यह लोग खुद भारतीय सामान नहीं खरीदते हैं तो कैसे भारतीय जीडीपी का रोना रोते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था के ऊपर उंगली उठाने वाले लोग खुद सबसे पहले विदेशी सामान खरीदते हैं और भारतीय सामानों को बहिष्कार करते हैं। पबजी और टिकटॉक जैसे ऐप को बंद करने पर उन्होंने बोला कि भारत में टैलेंट खत्म हो जाएगा, लेकिन इनको यह नहीं पता कि इनके अलावा ऐसे बहुत सारे ऐप हैं जिनको इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कि यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक या फिर बहुत सारे भारतीय ऐप्स हैं। और जहां बात टैलेंट की होती है, टैलेंट किसी एक दो ऐप्स के भरोसे बंद नहीं हो सकती। इन ऐप्स को बंद करने पर इनका सबसे बड़ा दलील था कि चाइना को इन ऐप्स से कोई ज़्यादा कमाई नहीं होती, इसलिए भारत को इन चाइनीज ऐप्स को बंद करने से चाइना को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जो ताज़ा रिपोर्ट आई है वह रिपोर्ट इन लोगों के मुंह पर एक तमाचा है। दरअसल एक बहुत बड़ी वेबसाइट स्पोर्ट्स ऑब्जर्वर के द्वारा एक बहुत बड़ी खबर आई है कि पबजी ऐप के बंद होने के एक दो दिन के अंदर ही टेंसेंट कंपनी का मार्केट वैल्यू में ज़बरदस्त 42 बिलियन डॉलर की गिरावट आई है। और अगर 42 बिलियन डॉलर के भारतीय रुपये में देखें तो यह करीब तीन लाख करोड़ रुपये होता है। यह है भारत की ताकत। यह तो सिर्फ एक भारत यह तो सिर्फ एक पबजी ऐप का नुकसान है। सोचिए 224 चाइनीज़ ऐप का कितना नुकसान हुआ हुआ चाइनीज़ का। अब नुकसान चाहे छोटा हो या बड़ा हो, हमारा कहना है कि जब बात चाइनीज़ सामानों के बहिष्कार की आती है तो हम सभी भारतीयों को एकजुट होकर के सरकार का साथ देना चाहिए।